Hello guys, once again welcome to my channel Messy Paper by K S. तो गाइस आज के वीडियो में बात करने वाले हैं हुमायूं के बारे में। चैप्टर का नाम एक बार फिर से मैं बता दूं, मुगलकालीन चित्रकला, जिसके अंतर्गत छह शासक हैं और छह शासक के बारे में पढ़ना है। और जो सबसे पहला शासक है बाबर, जिसको, आ, जिसका मैंने प्रीवियस वीडियो में बता रखा है बाबर के बारे में। और आज बात करेंगे जो सेकेंड शासक है हुमायूं, हुमायूं के बारे में बात करेंगे जो बाबर का बेटा है। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो 29 दिसंबर 1530 में, यानी 29 दिसंबर 1530 में बाबर का बेटा हुमायूं उत्तराधिकारी बना। ठीक है, पंद्रह सौ तीस में बाबर की मृत्यु हुई थी और बाबर की मृत्यु के बाद हुमायूं उत्तराधिकारी बना मुगल काल का। लेकिन शेरशाह सूरी के हाथों प्रमुख उलटफेर और नए समाज में, नए समाज के अधिकांश भाग को क्षेत्रीय राज्य से आगे बढ़ाने से पहले ही प्रभावी रूप से हार गए। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि उत्तराधिकारी बनने के बाद उन्हें क्षेत्रीय समाज को आगे बढ़ाना चाहिए था, लेकिन वो आगे बढ़ाने के बजाय वो हार गए शेरशाह सूरी से। हुमायूं हार गए शेरशाह सूरी से और समाज को आगे नहीं बढ़ा सके। उसके बाद 1540 में हुमायूं एक निर्वासित शासक बने और पंद्रह सौ चौवन में सोफाविद दरबार पहुंचे। पंद्रह सौ चौवन में सोफाविद दरबार नाम है ये, सोफाविद दरबार पहुंचे, जबकि अभी भी कुछ किले और छोटे क्षेत्र उनकी सेना द्वारा नियंत्रित है। अभी भी कुछ किले हैं और जो क्षेत्र उनकी सेना द्वारा नियंत्रित थे, लेकिन शेरशाह सूरी के निधन के बाद हुमायूं एक मिश्रित सेना के साथ लौटे, अधिक सैनिकों को बटोरा और 1555 में दिल्ली को पुनः जीतने में कामयाब रहे। मतलब फिर से वो जब कब दिल्ली को पुनः जीते तो 1555 में दिल्ली को पुनः जीते, कामयाब रहे। हुमायूं युद्ध में जाते समय अपने साथ सचित पोथी रखा करते थे। मतलब हुमायूं जब भी कोई युद्ध में जाते थे तो अपने पास हमेशा सचित पोथी रखा करते थे। एक ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि हुमायूं युद्ध से पहले अपने पास हमेशा क्या रखा करते थे, तो सचित पोथी, या फिर ऐसा पूछ देगा एग्जाम में कि सचित पोथी ऐसा कौन सा आ, संस्थापक है जो युद्ध में जाने से पहले अपने पास सचित पोथी रखा करता था, तो हुमायूं आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। हुमायूं ने अपनी पत्नी के साथ मकरन के खुदरे इलाकों को पार किया। ठीक है, मकरन के खुदरे इलाकों को उन्होंने अपनी पत्नी के साथ पार किया, लेकिन यात्रा की निष्ठुरता से बचने के लिए अपने शिशु अपने शिशु बेटे जलालुद्दीन को पीछे छोड़ गए।
उनके बेटे का नाम जलालुद्दीन था, जो बाद में अकबर पड़ा। और यहाँ पे एक चीज़ कंफ्यूज मत कीजिएगा, जो बाबर का बचपन का नाम है वो जहारुद्दीन है और यहाँ पे जलालुद्दीन है, ठीक है। तो इस पे कंफ्यूज मत कीजिएगा। अकबर, जो बाबर का बचपन का नाम है वो जहारुद्दीन है और जो अकबर के बचपन का नाम है वो जलालुद्दीन है, ठीक है, जो हुमायूं का बेटा है। तो अपने शिशु बेटे जलालुद्दीन को पीछे छोड़ गए। इतनी कठिन थी मतलब यात्रा कि वो अपने बच्चे को साथ में लेके नहीं गए। जलालुद्दीन को बाद में, बाद के वर्षों में अकबर के नाम से बेहतर जाना गया, ठीक है। पहले बचपन का नाम जलालुद्दीन था और बाद में उसे अकबर के नाम से जाना गया। वे सिंध वे सिंध के शहर अमरकोट में पैदा हुए। ये जलालुद्दीन के बारे में कहा जा रहा है, यानी अकबर के बारे में, कि वे सिंध के शहर अमरकोट में पैदा हुए, जहां उनके चाचा अक्सरी ने उन्हें पाला। अस्करी ने, जहां उनके चाचा अस्करी ने उन्हें पाला, वहां वे मैदानी खेल, घुड़सवारी और शिकार करने में उत्कृष्ट बने और युद्ध की कला सीखी। तब हुमायूं ने दिल्ली के आसपास मध्य पठार पर कब्जा किया। मतलब उस दौरान फिर क्या किए हुमायूं ने, दिल्ली के आसपास जो मध्य पठार थी उस पर कब्जा कर लिए थे। एंड आगे कि हुमायूं का जन्म 1508 ईस्वी में काबुल में हुआ है, ठीक है। हुमायूं का जन्म कब हुआ है? तो 1508 ईस्वी में हुआ है और काबुल में हुआ है। बाबर की भांति हुमायूं भी चित्रकला में विशेष रुचि रखता था। हुमायूं ने अफगानिस्तान के अपने निवास के दौरान मुगल चित्रकला की नींव रखी, ठीक है। इन्होंने भी मुगल चित्रकला की नींव रखी थी। हुमायूं ने अफगानिस्तान के अपने निवास के दौरान, मतलब निवास मतलब वहाँ रहने के दौरान, अफ-, अफगानिस्तान में रहने के दौरान मुगल चित्रकला की नींव रखी। काबुल से लौटते हुए, जब वो काबुल से लौट रहे थे तो काबुल से लौटते हुए तरवेज नामक स्थान पर हुमायूं की मुलाकात मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल सिराजी से हुई, जो ईरानी शैली में कार्य करते थे, जिन्होंने मुगल चित्रकला का शुभ आरंभ किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मीर सैयद अली और ख्वाजा अब्दुल सहमद सिराजी। मतलब ये काफ़ी चांसेस एग्जाम में आने के कि हुमायूं जब लौट रहे थे तो अपने साथ कौन दो चित्रकार को लेके आए थे, तो मीर सैयद अली को लेके आए थे और अब्दुल सहमद सिराजी को लेके आए थे। और ये किस शैली के थे ये दो चित्रकार? तो ईरान शैली के थे। और किन्होंने शुभ आरंभ किया था? तो इन्हीं दोनों, इन्हीं दो चित्रकार ने मुगल शैली में हुमायूं के टाइम पे चित्रकला का शुभ आरंभ किया था। तो ये मीर सैयद अली और अब्दुल सहमद सिराजी, मतलब एग्जाम में काफ़ी काफ़ी ज़्यादा चांसेस है पूछने की, तो इसको अच्छे से ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मीर सैयद अली हेरात के प्रसिद्ध चित्रकार विहजाद का शिष्य था। ठीक है, यहाँ कह रहा है कि मीर सैयद अली जो है हेरात के हेरात के प्रसिद्ध चित्रकार और विहजाद का शिष्य था। मीर सैयद अली ने जो कलाकृति तैयार की उसमें से कुछ कलाकृतियाँ जहांगीर द्वारा तैयार की गई गुलशन चित्रवली में संकलित है। यहाँ पे कहा जा रहा है कि मीर सैयद अली ने जो भी कलाकृतियाँ तैयार की थी उसमें से जो कुछ कलाकृतियाँ जहांगीर ने अपने टाइम पे आ, आ, अभी भी जहांगीर ने अपने टाइम पे गुलशन चित्रवाली में संकलित, मतलब जैसे कि एक तरह से गैलरी में क्या संकलित रखते हैं, तो वैसे ही जहांगीर ने कुलस गुलशन चित्रवाली, मतलब गुलशन चित्रवाली नाम है, वहाँ पे उन्होंने हुमायूं मीर सैयद अली से रिलेटेड जितनी भी कलाकृतियाँ थी उसमें से कुछ कलाकृतियाँ जहांगीर ने संकलित रखी थी। हुमायूं ने ख्वाजा अब्दुल सहमद सिराजी को दस्ताने अमीर हजमा सॉरी दस्ताने अमीर हमजा, जिसे हजनामा भी कहा जाता है, तो दस्ताने अमीर हमजा की चित्रकारी का कार्य सौंपा। और ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि दस्ताने अमीर हमजा या हजनामा का कार्य किसे सौंपा गया, या हुमायूं द्वारा, हुमायूं ने हजनामा का कार्य किसे सौंपा, तो आंसर होगा कि ख्वाजा अब्दुल सहमद सिराज। और ये काफ़ी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चित्रकारी हुमायूं के समय में शुरू हुई और अकबर के समय में ख़त्म हुई। ठीक है, जो हमजा नामा है उसमें चित्रकारी जो है हुमायूं के टाइम पे तो शुरू हुई थी, लेकिन ख़त्म अकबर के समय में हुई थी। और ये जो अब्दुल अस, अब जो ख्वाजा अब्दुल अहमद सिराज, ख्वाजा अब्दुल समद जो सिराजी, ये अकबर के शासनकाल के भी चित्रकार माने जाते हैं, हुमायूं के भी शासनकाल के चित्रकार माने जाते हैं और बाद में अकबर के भी शासनकाल के चित्रकार माने जाते हैं। जब अकबर के बारे में आप पढ़िएगा तो अकबर के टाइम पे भी इस चित्रकार का जिक्र हुआ है और साथ में मीर सैयद अली का भी जिक्र हुआ है अकबर के टाइम पे। तो अकबर के टाइम पे ये दोनों चित्रकार जिंदा थे और ये दोनों चित्रकार ने अकबर के टाइम पे भी चित्रकारी की है। यह चित्रकारी हुमायूं के, हाँ ये तो मैंने बता दिया, यह चित्रकारी हुमायूं के समय में शुरू हुई और अकबर के समय में ख़त्म हुई। यह चित्रकारी कपड़े पे की गई थी। ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो दास्तान अमीर हमजा है या फिर हजनामा है की चित्रकारी जो है किस पर की गई है, तो कपड़े पर की गई है। आगे बढ़ते हैं। हमजा नामा मुगल चित्रशाला की प्रथम महत्वपूर्ण कृति है। ठीक है, प्रथम मतलब चित्रशाला की पहली महत्वपूर्ण कृति है। यह पैगंबर के चाचा अमीर हमजा के वीरतापूर्ण कारनामों का चित्रण संग्रह है। मतलब कहा जा रहा है कि इसमें जो दिखाया गया है वो पैगंबर के चाचा अमीर हमजा की वीरतापूर्ण कारनामों का, ठीक है, उनके वीरतापूर्ण काम कारनामों का चित्रण संग्रहित संग्रह है। इसमें कुल 1200 चित्रों का संग्रहण है। मतलब इस हमजा नामा जो है इसमें बोल रहा है कि ट्वेल्व ट्वेल्व हंड्रेड चित्रों का संग्रह है। साथ ही हुमायूं नामा पुस्तक की रचना लेखक गुलबदन ने किया। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हुमायूं नामा जो हुमायूं के बारे में लिखा गया है, ठीक है, और इसको और इस पुस्तक को जो है गुलबदन बेगम ने लिखा है, जो हुमायूं की बहन है। ये भी क्वेश्चन हो आ जाएगा एग्जाम में कि हुमायूं की बहन का नाम क्या है, तो गुलबदन, या गुलबदन द्वारा लिखी गई पुस्तक कौन सा है, तो हुमायूं नामा। या फिर ऐसे पूछ देगा एग्जाम में कि हुमायूं नामा किसने, हुमायूं नामा पुस्तक किसने लिखा है, तो गुलबदन बेगम ने लिखा है। बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हुमायूं की मृत्यु दिल्ली के पुराने किले के पोथी खाने की सीढ़ियों से टकराकर 26 जनवरी 1556 में हुई। और सुंदर, और एक और नोट्स इसमें कि सुंदर पक्षियों के चित्र सबसे पहले हुमायूं मुगल बादशाह ने बनवाए। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सुंदर पक्षियों के चित्र सबसे पहले किस बादशाह ने बनवाए, तो सुंदर पक्षियों के चित्र सबसे पहले हुमायूं मुगल बादशाह ने बनवाया। तो फ्रेंड्स हुमायूं के बारे में आपको इतनी ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इससे ज़्यादा बिल्कुल आएगा नहीं एग्जाम में, मतलब मैंने ज़्यादा ही एक्स्ट्रा ही बताया है, तो इससे ज़्यादा एग्जाम में बिल्कुल नहीं आएगा। आप इतना पढ़ ले, इतना इनफ है। तो आज हुमायूं के बारे में, अब कल बात करेंगे अकबर के बारे में। आज ज़्यादा कुछ नहीं था हुमायूं के बारे में पढ़ने के लिए, थोड़ा सा था। और इसमें जो आपको ज़्यादा मोस्टली जो ध्यान रखना है वो ध्यान रखिएगा मीर सैयद अली, ख्वाजा अब, अब्दुल अहमद सिराजी जो इनके द्वारा लिखा गया पुस्तक है, जो इनके रिलेटेड जो भी चीज़ें यही एग्जाम में ज़्यादातर पूछता है। और जो गुलबदन बेगम, गुलबदन बेगम में जो लिखा है हुमायूं नामा, इस टाइप से कुछ इस, इस तरह का कुछ पूछ सकता है। तो इस तरह से इसी से रिलेटेड ज़्यादातर मोस्टली क्वेश्चन एंट्रेंस के एग्जाम में आते हैं, तो इसको ज़्यादा ध्यान में रखें आप, एकदम अच्छे से, मतलब भूले नहीं लर्न करने के दौरान। तो आई होप गाइज आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिएगा ताकि आपको मेरे वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन बैक टू बैक मिलते रहें। और कल बात करते हैं अकबर के बारे में, और हाँ अकबर के बारे में बहुत कुछ है पढ़ने के लिए, और अकबर से तो हंड्रेड परसेंट लिख लीजिए, आता है क्वेश्चन एंट्रेंस के एग्जाम में। तो कल का वीडियो बिल्कुल मिस मत कीजिएगा, देखिएगा ज़रूर। और बहुत कुछ है कल के बारे में पढ़ने के लिए, मतलब आज तो जैसे छोटा सा वीडियो था, ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं था, इसलिए तुरंत खत्म हो गया। कल का वीडियो थोड़ा लंबा भी रहेगा क्योंकि बहुत कुछ पढ़ना है अकबर के बारे में, क्योंकि उसके शासनकाल में स्थापत्य कला का भी निर्माण हुआ था और चित्रकला का भी। तो स्थापत्य कला का भी बहुत सारी चीज़ें जो उन्होंने बनवाई थी और चित्रकला भी बहुत सारी बनवाई थी, तो दोनों चीज़ों के बारे में पढ़ना है। तो चलिए फिर मिलती हूँ मैं कल के वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें, नमस्ते।